तो इसमें एक जो मित बच्चों को रहता है कि अगर मुझे फ्रेमवर्क आ गया या फिर फ्रेमवर्क अगर मुझे सीखना ही है तो मैं HTML, CSS सीख कर क्या करूँगा तो यह थोड़ा सब मित है आप लोगों को Hey guys, I'm Dupali Agrawal and welcome back to my tip channel for my scholars So web development series में हम लोग cover कर चुके हैं HTML and CSS अगर आपको इनका कोई भी topic पढ़ना है तो आपको इनका link मिलेगा नीचे description box में आज से हम लोग start कर रहे हैं bootstrap framework मैंने poll भी डाला था तो मेरे पास जो सबसे जादा request आएं थी वो आएं थी bootstrap framework के लिए तो इसलिए आज से हम यही course स्टार्ट कर रहे हैं तो basically bootstrap होता क्या है यह एक front end framework है जैसे कि आप अपनी website designing के लिए CSS का यूज करते हैं हम लोग अलरी पढ़ चुके हैं कितनी सारी styling हमने लगाई थी जैसे कि हमने images पर styling लगाई थी text पर background पर या फिर कोई भी आपको उसमें component यूज करना था उसके styling करनी थी तो उसके लिए हम लोग CSS यूज करते थे राइट एंड ब्लुकुल इस scratch से उसका code लिखना हम लोग start करते थे बट जो यह frameworks हैं जैसे कि bootstrap framework तो इसके लिए आपको वो CSS को basic से scratch से लिखने की जरुरत नहीं है यानि कि आप अगर अपनी website designing कर रहे हैं तो scratch से आपको code लिखने की जरुरत नहीं है आपके पास already written code available है आपके पास बहुत सारी classes available हैं जिनका आप directly अपनी जो website HTML code है उसमें आप use कीजिए and you are good to go तो इस course में हम लोग यही चीजे सीखेंगे कि कैसे हम लोग उस bootstrap की already written classes है उनका use हम कैसे अपने HTML code में करेंगे वही बस trick है एक बार अगर आपको अपने कोई भी HTML code में किसी भी class का use करना आ जाता है तो आप कोई भी component का use कर पाएंगे तो इसमें एक जो myth बच्चो को रहता है कि अगर मुझे framework आ गया या फिर framework अगर मुझे सीखना ही है तो मैं HTML CSS सीख कर क्या करूँगा तो यह थोड़ा सब myth है आप लोगों को अगर आप bootstrap स्टार्ट कर रहे हैं तो make sure कि आपको HTML and CSS का basic आता हो ठीक है तो that is the prerequisition for this bootstrap framework इसके लावा जो bootstrap framework है हमारे पस और भी बहुत सारे frameworks available है जैसे कि tailwind बहुत ज़्यादा trend में है इसके our skeleton and foundation बहुत सारी बहुत नम्मी list है जिनका use किया जाता है but bootstrap जो है basic और बहुत पुराना framework है तो इसलिए हम लोग bootstrap को सीखेंगे bootstrap अगर आपको use करना आ जाते तो आप अपनी बहुत बढ़ी असी website बहुत ही कम समय में बना पाओगे तो यह जो framework का use है इसके थुरू एक तो आप responsive website बना पाते हैं और दूसरा जो development process है वो speed up हो जाता है बहुत कम time हमें लगता है तो इसलिए इन framework का use करना is not bad आपको use करना चाहेंगे but make sure कि आपको html and css आता हो ठीक है तो चलो भई अपनी वीडियो को हम लोग start करते हैं and वीडियो start करने से पहले यह जो subscribe का बटन है इसे press कर दो क्योंकि बहुत सारे लोग हैं ऐसे जो subscribe नहीं किया है और वीडियो दिखकर चले जाते हैं आपको क्या करना है और आपकी पास यह एक वेबसाइट आजाएगी getbootstrap.com just open it और यहां पर आपके पास option आएगा read the docs just click on this तो यह आपके पास पूरा grunt हा गया है bootstrap का कौन सा component आपको use करना है उसके लिए क्या code use करना है आपको अपनी website में वो सब कुछ यहां पर लिखा हुआ है देखो मैं आपको दिखाती हुए यहां पर जैसे कि आपको अगर grid लगाना है columns लगाने है z index यूज करना है image यूज करनी है range लगानी है input group layout कितने सारे options है cards का यूज करना है जैसे कि यहां पर click किये आपने तो देखे आपके पास यहां पर पूरा code आजाएगा यह sample है कि आपको अपनी website में इस तरह का card यूज करना है तो आपको इस वाले code को copy करना है इस तरह का card यूज करना है तो just copy this code आपको यह यूज करना है कुछ इस तरह का क्योंकि भई अलग-अलग website पे cards different तरीके से यूज होता है चलो cards के लावा में कुछ और option लेती हूं क्योंकि cards generally हम लोग यूज नहीं कर रहे होते हैं just a second हम लोग मालो नेव बार की यूज करते हैं तो आपने देखा होगा कि जो नेव बार होती है नेविगेशन बार होती है कुछ जगा पर कुछ इस तरीके से होती है बहुत सारी वेबसाइट पर किस feature का यूज करना है उसके accordingly आप ये code को copy कीजिए और अपनी html code में लिखिए और आपको मिल जाएगा एक already written class के थूँ बना हुआ एक अच्छा सा designing वाला page तो देखते हैं कैसे हम लोग इसका use करेंगे आपको बाइस क्या करना है इस doc का use करना है और कहीं पर जाने की जरुवत नहीं है सब कुछ आपको यहीं पर मिलेगा तो हम लोग क्या करने वाले हैं बहुत ही simple सी website बनाएंगे तो let me show you कि कुछ किस तरह की हम लोग website बनाएंगे let me just open it तो कुछ यह बहुत ही simple सी website मैंने बनाई है यहाँ पर जो data है draw data है जो हम Lauren की through लिखते है वाला data है बट आपको एक layout मिल चाहेगा और जो हम website बनाएंगे न वहाँ पर most of the components जो कि आप अपनी website में use कर सकते हैं उनका मैं आपको use करकर दिखाऊंगी जैसे कि देखो यह navigation bar है इसमें यहाँ पर मैंने drop down यूज किया हुआ है यहाँ पर इस तरीके से जो मारे पर sliding images होती है वो use किया है यहाँ पर icons का use किया है progress bar का use किया है एक image का use किया है एक ही फ्रेम वर्क में एक ही आपके सक्ते हैं विंडो में मैंने दो windows बनाई है उसमें अलग-अलग features का use किया है Map का use किया है यहाँ पर हमने message box का use किया है buttons का भी use किया है kerosol यह तरीके से आपने देखा होगा इस feature को kerosol कहते हैं इसका यूज किया है और फुटर का यूज किया है और आप देखें तो हर जगा बैक्ग्राउंड कलर अलग अलग है वो चीज हमने यूज की है अब आउट अस पर हम जाएंगे तो कुछ इस तरीके से मैंने यहां पर देखें कुछ no more यानि कि यह option before वाला आफटर वाला जो option होता है वो यहां पर यूज किया बटन का यूज किया है और इस तरीके से images and उसकी respect में हमने जो content ने उसका यूज किया means बहुत सारी चीज़े यहां पर इस website में आ गई है तो हम same website बनाएंगे ठीक है और बहुत मज़ा आने वाला है बनाने में बहुत मज़ा एगा मैं सच बता रही हूँ क्योंकि आप क्या करना देखो मैं आपको बताती हूँ आप किस तरीके से इस चीज को बनाना जो में बताऊंगी ना पहले exactly वो चीज बनाना फिर उसके बाद कि जो चीजे मैं बता रही हूँ पहले आप उसको as it is आप ट्राय करो and then आप अपने अकॉर्डिंगली अपने जो भी फीचर्स लगाने वो चीज़ लगाते जाना तो हम लोग क्या करने वाले हैं सबसे पहले हम लोग एक बनाएंगे प्रोजेक्ट यहां पर एक फोल्डर बना लेते हैं हम लोग प्रोजेक्ट वान करके फोल्डर हमने बना लिया है और इसको हम लोग उपन कर लेते हैं with VS Code so अगर आप बूटिस्ट्राप फ्रेमवर्क का यूज कर रहें तो आकि पास दो मैथट्स है कि आप बूटिस्ट्राप का जो एक टूल है उसको आप डाउनलोड कर लीजे and then उसके बाद उसको embed किज़े अपने प्रोजेक्ट में दूसरा option होता है CDN K-Through तो हम CDN का prefer करते हैं क्योंकि क्या होता है यह online data उठाता है तो जो भी changes होते हैं automatically महाँ पर होती रहती है तो मैं prefer करती हूं CDN का use करना तो देखे कैसे हम लोग उसका use करेंगे तो जस्ट यहां पर introduction पर क्लिक कीजेगा और यहां पर जैसे देखों यहां पर इसने सब कुछ लिखावा होगा कि create a new index.html file तो हमने index.html बना लिया है अब उसमें इस code को मुझे copy करना है तो मैंने यहां से इसको copy किया और यहां पर जस्ट मैं इसको यहां पर लिख दूँगी देखते हैं किया कि इसने ctrl s करती हूं और go life मैं करती हूं तो अभी मेरे पास just hello world यहां पर आ गया है अब हमें next cdn को add करवाना है अपने इस project में ताकि हम लोग bootstrap का use कर सकें यहां पर देखिए हमारे पास cdn links में दो links given है css के लिए and javascript के लिए तो css तो हमें copy करना ही है बट javascript भी हम लोग copy करेंगे और तो हमने अभी javascript नहीं पढ़ा है तो इसलिए हम इसको आत्वात copy करके चलेंगे तो उसके लिए हमें क्या करना है देखिए include bootstrap css and javascript तो यहां पर इस वाले code में इन्होंने bootstrap and javascript दोनों का यहां पर code add किया है तो just copy this और इसको हमें यहां पर use करेंगे तो ctrl v मैंने यहां पर किया ctrl s किया तो अभी दिखते हैं इसमें क्या changes आया है just hello world ही इसने print किया है बस आप अगर ध्यान दो तो head tag के अंदर इसने एक link यहां पर add किया है जो कि css के लिए है and body के अंदर इसने एक script add किया है for javascript तो दोनों को ही आपको hand to hand add करके चल ला है so जब हम लोग bootstrap पढ़ते हैं तो वहाँ पर सबसे important एक topic आता है grid and grid के कुछ parts है मैं यहाँ पर link देती हूँ इससे आपको ध्यान ने रहेंगी चीज़े मैं यहाँ पर link देती हूँ grid हमारे पास सबसे important है and उसके अंदर हमारे पास कुछ चीज़े आती है जो हमें आनी बहुत जरूरी है अगर आज आती है तो आगे का सब कुछ बहुत हमारे लिए easy हो जाता है एक तो breakpoints and इसके अलावा आता है फिर row and columns and container यह topic बहुत important है तो मैं आपको बहुत ही deep में यह topics बढ़ाने वाली हूँ क्योंकि यह आप यह समझ लो base है bootstrap framework का अगर आपको यह समझ में नहीं आये है अच्छे से तो समझ लो भाई bootstrap का आप यूज नहीं कर पाऊगी अपनी website को responsive नहीं बना पाऊगी यूज तो कर लोगे bootstrap framework का बढ़ responsive नहीं बना पाऊगी कैसे मैं बताती हूँ तो देखो यह वाली website के हमारे पास तो यह responsive कैसे है इंस्पेक्ट पे किया मैंने तो अभी देखो क्या हो रहा है हमारे पास कुछ इस तरीके से content है अब मैं अगर इसका size छोटा करती हूँ यानि कि मालो यह ipad पर यह चल रहे है तो हमारे पास कुछ इस तरीके से data आ रहे है अब मैंने इसे छोटा किया phone में तो phone में इतनी बड़ी window तो होती नहीं कि हमारे पास यह contact form भी पूरा आजाए और address भी आजाए एक ही उस पे window में तो क्या होना चाहिए कि भाई जब हम यह phone में website चलाएं तो यह form अलग हो जाए और जो यह हमारे पास map था वो next line में आ जाए next row में आ जाए तो यह हमारे पास important और important links अलग-अलग है अभी website के ठीक है बड़ जब मैंने इसको mobile पर चलाया तो क्या होगा देखो important links नीचे आ गए तो यह हमारी कहलाती है responsive website कि according to the screen size चीजे change हो रही है कोई भी data cut नहीं रहा है या फिर भाग नहीं रहा है या फिर कुछ अजीव साथ पटासा नहीं लग रहा है तो हमें अपनी website को responsive बनाना है and that is the main target और bootstrap जो हमें यह facility प्रोवाइड करता है कि भई आप अपनी website को responsive fully responsive बना सकते हो तो इसमें जो सबसे पहले topic आता है हमारे पास वो है break points तो हम सबसे पहले इसी को समझते है break points क्या है हमारे पास जो हमारे यह screens है इन screens हमारे पास different sizes की है तो यहाँ पर आप अगर website में देखोगे तो यह हमारे पास कुछ break points इन होने screen sizes के according break points को fix किया है जैसे कि extra small, small, medium, large, extra large and extra extra large तो अगर किसी भी screen का size जो है 576 pixels तक है तो वो consider की जाएगी extra small size वाले screen अगर किसी का size 576 pixels से बड़ा है और 768 pixels से छोटा है तो वो जाता है small में 768 pixels से बराबर है या बड़ा है और 992 से छोटा है तो वो जाता है medium में and so on तो इस तरीके से इन होने क्या क्या है कुछ break points fix किये है screen sizes के according तो यहाँ पर देखो क्या हुआ जो हमने website बनाई थी इसमें क्या हुआ अभी जब screen size full था 1400 pixel वाला था तो यह दोनों चीज़े contact form and address पूरी वर्थ ले रहे थे website की पूरी वर्थ ले रहे थे screen की बड़ जब हमने इसको phone किया दिखो मैं आपको दिखाती हूँ iPhone XR के लिए दिखाती हूँ तो iPhone XR के लिए दिखो क्या हुआ यहाँ पर contact form यहाँ पर आ गया and जो address था वो next line में आ गया तो यहाँ पर यह चीज़ कैसी हुई मैंने यहाँ पर लगाए breakpoints कि अगर जो screen size है जिस भी system पर जिस भी screen पर मेरी website चल रही है और उस screen कर size जो है small है, medium है या फिर large है तो कुछ इस तरीके से मेरा content शो होना चाहिए और अगर screen size जो है extra large है या extra extra large है तो जो जो मेरी website है वो कुछ इस तरीके से शो होने चाहिए देखो, आप अगर ध्यान दो तो यह यहाँ तक कुछ 772, 776 तक कुछ website जो है मेरी इस तरीके से आ रही है यानि कि contact form and address एक ही layout में आ रहे है एक ही screen पर आ रहे है बड़ जैसे उससे छोटा होता है तो यह अलग-अलग row में आ गए है तो यह हमारे breakpoints decide करते हैं यह चीज़ को तो I guess आपको समझ में आ हो कि breakpoints कहाँ पर काम कर रहे है इससे तरीके से देखो मैं आपको और दिखाती हूँ जैसे यह तीनो अलग-अलग इस तरीके से आ रहे है यह row एक arrow है एक Facebook का है यह icon और एक है YouTube तो मैंने यहाँ पर breakpoints यह लगाया है कि जब तक screen size मेरे पास large है तब तक यह तीनो अलग-अलग show हो ठीक है एक ही screen में show हो जैसे ही large से छोटा हो तो यह तीनो अलग-अलग रोज में आ जाए तो यह चीज़े कौन decide करता है breakpoints decide करते है तो देखते हैं कि इनका हम लोग use कैसे करेंगे I hope कि आपको यह at least idea हुआ होगा कि breakpoints जो है उनका use क्या है actually में क्या कर रहे है breakpoints इतना I hope आपको समझ में आया होगा अब देखते हैं कि इनका use कैसे करना है हमें तो देखो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं सबसे पहले तो यह hello world यहां से हटा देते हैं और यहां पर मैं आपको कुछ दिखाती हूँ एक चीज और जो भी हमारा पूरा का पूरा यहां पर कोट चलेगा वो डिव टाग के अंदर चलेगा इसमें हम कंटेनर का भी यूज करेंगे वह बताऊंगी अरा हो राव राव से सब कुछ चलेगा तो don't worry about it हो सकता है कुछ चीज़े आपके सिरपे से ऐसे करके जूम कर जाए बट थोड़ा सा patience रखना क्योंकि चीज़े जो है एक दोसरे से correlated है तो सब चीज़े एक साथ अगर मैं आपको बता दूँगी तो आपको confusion होगा तो try to understand, have some patience और चीज़ों को step by step समझते चलो तो भाई div हम लोग tag का यहाँ पर use कर रहे है यह चीज़ यहाँ रखना पूरे जहाँ पर bootstrap आप लोग use कर रहे होंगे वहाँ पर हम लोग div container का use करेंगे कोई भी आपको container यूज़ कोई भी आपको अगर content दिखना है कुछ कुछ लिखा है div और इसमें मैंने class यूज़ की है row यहाँ पर एक row नाम की class exist कर दी है और इसके अंदर मैं अब बनाऊंगी दो columns तो उसके लिए भी मैं यूज़ करूंगी call class का यह-5 क्या लिखा है मैं अभी नहीं बताऊंगी बिल्कुर भी नहीं बताऊंगी क्योंकि अभी यह अच्छे खासे concept है guys ठीक है तो confused नहीं हो आप मैं आपको यह सब चीज़े बहुत अराम से बताऊंगी बट one by one करके अभी हम सर्फ समझेंगे concept of breakpoint तो यहाँ पर क्या क्या है मैंने एक row लिए है उस row में दो column बनाए है अब यहाँ पर मैं क्या करती हूँ एक image यूज करती हूँ img src is equals to images slash और यह मेरे पास कुछ images है d.png ले लो चलो और इसकी height और width हम लोग fix कर देते हैं d.ght is equals to 300 pixels कर देते हैं और ऐसी ही जो width है वो भी हम लोग यहाँ पर कुछ इसकी 300 pixels कर देते हैं fix ठीक है अब यहाँ पर एक सामने हम लिखेंगे content कुछ तो एक paragraph बना देते हैं lorem की through lorem 30 करके बस control s किया तो देखें अभी मारे पास website पर क्या आ रहा है कुछ इस तरीके से data यहाँ पर image आ गई है और यहाँ पर कुछ content आ रहा है तो अभी मैं आपको इससे दिखाती हूं कि responsive है या नहीं है तो हम गए देखो अब मैंने इसको mobile पर चला रही हूं मालो तो यह देखो content पीछे चला गया image के can you see this तो यानि कि यह जो website है भी जो हमने बनाई है that is not responsive हमें इसको बनाना है responsive अभी देखो यहाँ पर क्या है एक row है हमारे पास और उसमें दो columns मैंने बनाए है एक column में इस image को रखा है और एक column में मैंने यहाँ पर इस content को रखा है ठीक है यह column कैसे बनाए है मैंने row कैसे बनाए है वो सब मैं बताऊंगे in detail बताऊंगे क्योंकि यही इसकी नीव है तो मुझे तो बताना ही है आपको बट अभी breakpoints हम लोग समझ रहे है ठीक है तो दो columns है यहाँ पर जिसमें एक में image है और एक में यह content है तो मैं यह चाहती हूँ कि अभी तो स्क्रीन पर आजाए यानि कि देखो आप कुछ 685 कुछ around pixels पर बात हो रही है तो अगर हम यहाँ पर जाएं breakpoints में तो आप यहाँ पर अगर देखो 685 यानि कि जब medium से जब हमारे पास स्क्रीन छोटी हो रही है यानि medium से छोटी हो रही है तब हम क्या चाहते हैं कि यह content चाहते हैं मैं कुछ ऐसा चाहते हैं तो उसके लिए मैं क्या यूज करूँगी देखो हम लोग यहाँ पर यह लगाएंगे call-5 यहाँ पर मैंने लिखा है यहाँ पर मैं लगाओंगी MD ठीक है MD क्या है MD stands for medium screen size अभी दिखाती हूँ मैं आपको यहाँ पर मैंने MD लगाया और यहाँ पर भी अगर मैं MD लगा देती तो देखो क्या फरकाएगा control S किया मैंने यहाँ पर जाते हैं हम लोग website पर तो अभी तो मैं इसको कर देती हूँ अभी देखो एक स्क्रीन पर है जब यह size जो है इसका medium या फिर medium से कम हो जाएगा देखो medium में हमारे पास क्या थी width screen की 768 तो अभी 782 है यहाँ से आप चेक कर सकते हैं तो मैं अगर इसे 768 कर देती हूँ अगर तो इतनी है अब 768 से कम होगी जैसे तो देखो जो content है वो next row में आ गया है तो that is the beauty of breakpoints तो यह क्या करेगा कि जो screens है medium और इससे छोटी वाली जितने screens है small and extra small तीनों के लिए यही वाली property को apply करेगा और जबकि जो बाकी जो मारी पर screen size है उनके लिए जो content हो हमारा पूरा का पूरा पूरी screen की विर्थ लेगा तीक है अब यह आपको दिखाती हूँ अगर मालो मैं इससे large कर देती हूँ यानि कि LG का use कर लेती हूँ यहाँ पर LG in fix का तो देखो क्या होगा LG अगर मैं यहाँ पर यूज करती हूँ तो LG यहाँ पर भी LG Ctrl S किया तो क्या होना तो अब क्या होगा यहाँ पर अब क्या होना चाहिए देखो इस screen का size जब 992 से छोटा होता है तब हमारे पास जो content है वो दो रों में आना चाहिए और जबकि अगर screen का size एक्स्टर लार्ज है या फिर एक्स्टर एक्स्टर लार्ज है तो जो data है वो दो columns की form में ही रहना चाहिए देखो चेक कर वाती हू देती हूं 992 तो अभी 992 पे जो data है वो अभी पूरी screen पर दो columns में है जैसे ही 992 से चोटा होगा तो देखो जो content हमारा paragraph था वो next line में आ गया है ठीक है यह देखें जबकि हमने जब यहाँ पर medium यूज किया था तो medium में नहीं हो रहा था यह चीज medium में देखो क्या हो रहा था अभी मैं आपको excel करके दिखाते हूं extra large screen के लिए extra large के लिए control एस किया तो अभी देखो अभी माँ पास दो column में है data और अभी कुछ हमाँ पास दो column में है तो extra large के लिए देखो क्या है 1200 से कम है अगर हमारे पास तो यह देखो अगर आप उपर भी देखते रहा ना जैसे ही 1200 से कम होगा screen का size तो जो paragraph है वो नीचे आ जाएगा यह यह देखो 1200 होगे exact यह देखो यहाँ पर 1200 से जैसी में छोटा करूंगी तो यह नीचे आ गया content तो यह होते हैं हमारे breakpoints तो यहाँ पर इस website में अगर आप ध्यान दो तो जो मैंने breakpoints लग next row में आ जाए या फिर जैसे screen का size medium से छोटा हो medium हो या फिर medium से छोटा हो तो यह जो मेरा यहाँ पर यह address है वो next row में आ जाए तो यह होते हैं क्या breakpoints तो बस इसमें आपको यह चीज का ध्यान अखना है जैसे कि यहाँ पर मैंने excel यूज किया है तो excel and double excel दोनों के लिए जो small medium और large जैसे ही होगा वैसे ही यह दोनों जो है अलग-अलग अपनी row में पहुच जाएंगे breakpoints हमने क्योंकि वहाँ पर use किये हैं तो I hope कि आपको यह चीज अब clear होगी कि breakpoints क्या होते हैं और यह बहुत important है यह चीज आपको धिहान रखनी है ठीक है अब इसमें देखो मैंन के container fluid तो जैसे मैंने यह आप लिखा था breakpoints मैंने आपको बता दिया है ठीक है अब container में आपको बताती हूँ container हमारे पास यहाँ पर होते हैं यहाँ पर आप सर्च कीजेगा container मैं पास तीन तरीके containers हैं यहाँ पर container, container-breakpoint and container fluid तो container क्या करता है which sets a maximum width at each responsive breakpoint container breakpoint अगर हम लोग use करेंगे तो which is width 100% until the specified breakpoint and container fluid which is width 100% at all the breakpoints मतलब पहले मैं आपको इसका experiment करके दिखाती हूँ फिर आप उससे जो definition है correlate कर पाएंगे so यहाँ पर मैंने क्या क्या है एक div section लिया है और इसमें just a paragraph लगा लेती हूँ अभी lorem 100 कर देते हैं और अब यहाँ पर हमने इस class का use किया था तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि जब भी आप boot strap का use करेंगे तो वहाँ पर आपको div section का use करना है और उसमें कोई न कोई class का use करना है तो सबसे पहले हमारे पास आती है class container class, control is किया तो यह देखिए हमारे पास कुछ content आ गया है तो अगर ध्यान दो तो यहाँ पर side में कुछ space छूटा हुआ है यानि कि यह जो viewport है हमारे पास पूरा screen है उसकी full width यह content नहीं ले रहा है और अगर मैं इसे responsive में देखती हूँ त वैसे वैसे यह यानि कि breakpoints के accordingly जो space है वो छोड़ता जा रहा है और कम किया तो फिर से इसने space छोड़ दिया तो वही definition लिखे which sets a maximum width at each responsive breakpoint क्या हूँ मतलब यह देखो यहाँ पर लिखी हुई है values कि अगर extra small यानि कि जो screen size है वो 576 pixel तक है तो तो यह 100% विर्थ लेगा देखो अगर मैंसे सबसे शोड़ा कर देती हूँ 576 तक वाला देखो यह 576 तक तो देखो यह full width ले रहा है इस viewport की और अगर इससे थोड़ा बड़ा होता है यानि 576 से बड़ा होता है और 768 से चोटा है तो यह width कितनी लेगा 540 pixel की according width लेगा screen की अगर 768 से बड़ा होता है 992 से चोटा रहता है तो 720 pixels तक की यह जो हमारी जो viewport की जो screen size है वो लेगा यह तो यह होता है हमारे पास container अब मैं आपको दूसरा यहां पर दिखाते हैं तो आप उसको differentiate कर पाऊंगे container dot dash flute करते हैं एक हमारे पास class यह control less किया तो अब देखो यह full विर्थ लेगा चाहे आप इसको कितना भी चोटा बड़ा कर लो यह viewport की हमेशा 100% विर्थ लेगा तो यह देखिए यहां पर लेखा है container flute के लिए which is worth 100% at all the breakpoints तो I hope कि आपको difference clear हुआ होगा container class and container flute class में एक हमारे पास हो थी container dash breakpoint which is worth 100% until the specified breakpoint example दिखाते हैं तो मान लीजिए कि मैंने lg किया large किया तो हमने यह चीज breakpoint के case में भी देखी थी कि अगर मैंने large यहां पर use की है ठीक है breakpoint तो क्या होगा यह जो setting है अब जो 100% width वाली setting है वो मेरे पास extra small, small, medium और large तक एप्लाए होगी और जैसे ही large breakpoint से उपर यान कि अगर screen size XL यह double XL होता है तो यह जो हमारे पास हमने container class लगाई है वो वाली property यहां पर एप्लाए नहीं होगी कैसे मैं दिखाती हूँ control S कर दिया था मैंने देखो जब तक 992 तक होता है 992 तक रहता है तो यह जो है आपकी full width लेगा viewport की जैसे 992 से उपर जाएगा तो इसने side में space छोड़ना शो कर दिया वही चीज़ी दिखो यहां पर लेखे कि एगर large आप use करते हो breakpoint तो extra small small and medium तक के लिए screen size तक के लिए 100% width लेगा बट उसे उपर अगर screen का size है तो यह जैसे मालों अगर large screen का size है तो 960 pixel तक यह content को दिखाएगा extra large के लिए 1140 pixels तक की screen यानि viewport का यह use करेगा and double XL के लिए 13-20 pixel तक का viewport यह use करेगा मैं यहां पर और चीज़े आपको करके दिखाते हूं देखो medium लेते हैं तो देखो क्या होगा यह पहुचा medium तक अभी नहीं पहुचा अब पहुचा है medium medium का देखो क्या होता है मारे पास 768 तब तो मैं यहां पर लिख देती हूं देखो 768 तक तो देखो यह full worth ले रहा है ऐसी अगर मैं से छोटा करती हूं screen size तो full width लेगा जैसे 768 से उपर जाओंगी तो यह side में space छोड़ना शूरू कर देगा तो वही चीज मैं नहीं आपर करिए medium के लिए extra small and small के लिए तो यह क्या करेगा 100% width लेगा बट उससे अगर आप screen size उपर जाते हूं तो यह इसके accordingly viewport कर जो size होगा वो इसके accordingly हो जाएगा तो यह होते हैं हमारे पास container class I hope कि आपको difference clear हो गया होगा इसमें next अब हमारे पास आती है row and column कि यह सब मिलके grid बनाते हैं बूट strap में हमने grid system में क्या क्या पढ़ा एक तो containers पढ़े हैं और हमने पढ़ा breakpoints अब हमारा बचता है row and columns तो देखिए जब भी हम लोग use करेंगे bootstrap का तो हमें एक चीज़ यहां रखनी है कि इसमें जो viewport है उसको यहां पर divide किया गया है 12 columns में जितनी भी आप screen लोग लेके चलोगे न तो उसमें इस viewport को या फिर आप कह सकते screen को 12 columns में इसमें डिवाइड किया गया है 123456789 10 11 and 12 तो 12 columns में आप डेटा रख सकते हो या फिर आप कह सकते हो कि 12 columns इस तरीके से आप बना सकते हो उसमें different easy रख सकते बढ़ 12 से जादा नहीं होंगे अब इसमें रो जो है न वो कितनी में आप बना सकते हो क्योंकि कि रो तो क्या है हम मारा स्कॉल करते जाएंगे रो इस तो कितनी बढ़ सकते हैं बड़ जो screen का size width है वो fix है तो उसको हम लोग 12 columns में divide कर सकते हैं ठीक है अब इसमें क्या है यह ज़रूरी नहीं कि आपको 12 कॉलम में डेटा रखोगे मेभी कि आप जो है केवल 2 कॉलम का यूस करें मेभी आप जो है केवल 3 कॉलम का यूस करें डाट टोटली विल डिपेंड ओन यॉर प्रक्राइज ऑन यॉर अप्लिकेशन जैसे अगर हम इसकी बात करते हैं इस पेज की तो यहां पर मुझे पता ह पर टोटली लिपेंड और कुछ कॉंटेंट रखना है यानि कि पूरी स्क्रीन को मुझे कुछ इस तरीके से बातना है कि महां पर टू कॉलम हो जाएं बद यहां पर 12 कॉलम्स है तो कैसे काम चलेगा और एक कॉलम का डेटा नहीं अबिसली कुछ कॉलम को यहां पर किया गय या फिर दो आपकी अप्रिकेशन पर डिपेंड कर जैसे कि मैं आप पर दिखाती हूं मैंने यहां पर दो कॉल्म्ट का है और यह वाला कॉल्म फाइव seris 5510 2 columns बच्चते हैं जो कि यहां पर side में space दे रहे हैं space के लिए मैंने चोड़े हैं ऐसे ही आप तो थ्री columns में हमने data को रखा है तो मैंने क्या किया है तीन column में यवाला data रखा है, तीन में ये रखा है और तीन में यहां पर बजाए आधर प्राइक एक कोलम तरीके बने मैं जिसमें के डेटा वहा है तो कमधाइन है याँ पर दो कोन को कम आया है तो इस तेटेंगे से में फूर्ट में एट सुक्षी को एब बांतीं हैं ऐहां पर शुक्रूह में दो reconnect के लिए यहां पर छोड़ा हुआ है ऐसे ही यहां पर five columns में contact form है five columns में address है यहां पर देखो यहां पर मैंने क्या किया है जस्ट three columns में important लिया है और two columns में important links लिए और बाकी data बाकी जो columns है वो space के लिए यहां पर छोड़ेगा है तो डिपेंड करेंगा कि आपकी क्या application है किस तरी किसे आप काम कर रहे हैं ओके एक और चीज़ यहां पर columns का तो मैंने बता दिया अब rows की बात अगर हम लोग करें तो जितने भी columns हैं इन columns के लिए हमारे पास एक class होती है call करकी ऐसी हमारे पास rows के लिए class होती है row ठीक है तो हमेशा जो columns हैं वो row class के अंदर रखे जाएंगी यह चीज़ आपको ध्यान रखने है इसका मतलब क्या है मैं बताती हूं देखो जैसे कि हम चलते हैं यहां पर तो यहां पर हमने एक div container लिया था उसके बाद यहां पर आप देखो एक और div लिया था जिसमें मैंने class row का यूज़ किया था और उस class row में मैंने दो और div लिये थे एक तो div हमारे पास ये है और एक div था मेरे पास ये वाला ध्यान तेन तो अगर ठीक है यह एक class row के अंदर है दो columns बने हुए है तो वही चीज़ में आपको बता रही हूं कि हमेशा जो column वाली class है वो हमेशा एक row class के अंदर जाएगी ठीक है एक row के लिए करेंगे तो देखो एक class मैंने बनाई है ये वाली जिसमें कि मैंने image लगाई थी और एक class column जो है ये वाला है जिसमें हमने पी paragraph लिखा था तो अब देखो यहां पर आप धिहान दो यहां पर मैंने क्या लिखा है call dash excel dash 5 तो मैं अभी इसको यहां से हटा देती हूं सिर्फ call मैं column class का यूज करती हूं और आपको दिखाती हूं कि क्या इसकी वज़ा से changes आएंगे तो मैं इसको करती हूं control s तो देखो क्या हूँ हमारे पास अभी कुछ इस तरीके से data आ रहा है like this कोई भी break point यहाँ पर हमने use नहीं किया है और ना ही हमने यहाँ पर mention किया है कि कितने columns में हम लोग image रखना चाहते हैं एंड कितने columns में हम लोग जो है data को रखना चाहते हैं तो इसलिए देखो यह इधर की side भाग रहा है कुछ की ऐसा भाग रहा है तो हम लोग यह चीज नहीं चाहते हैं अच्छा मैं एक और यहाँ पर क्या करती हूं एक और column add कर देती हूं तो देखो क्या होगा Ctrl-C Ctrl-V देखो क्या होगा एक और column यहाँ पर add हो गया है कुछ इस तरीके से इसका कोई यहाँ पर breakpoint नहीं है यह अपने आप ही अपने accordingly ही next line में आ जा रहा है screen size के according बट मैं यहाँ पर यह चाहती हूं कि यह वाला जो content है यह जादा space ले तो उसके इसलिए मैं columns यहाँ पर define करूंगी मैं देखो तो image की सबसे पहले हम बात करें तो मैंने यहाँ पर रखा कि इमेज जो है 3 columns ले तो तो first paragraph है वो ले यहाँ पर 7 columns कितने हो गए 10 हो गए और जो last वाला है उसको कितने columns मिलेंगे फिर 2 columns मिलेंगे ctrl s किया तो देखे किस तरीके से data आया है can you see this इस image लिए 3 columns इसने लिए है 7 columns और इसने लिए है यहाँ पर 2 columns मैं इनको border लगा देती हूँ तब आपको और अच्छे से यहाँ पर समझ में आ जाएगा पास ही बना लेते हैं एक border add करके और उसको तीनों में लगा देते हैं तो एक border आ जाएगा और आपको चीजी अच्छे से clear हो जाएंगे हम जाएंगे head border add और इसमें फिल लगा देंगे border one pixel solid यह control s अब देखो इनके borders आ गया है तो इसने लिया यहाँ पर कितने columns हमने लगाए थे इसके लिए देखें 3 columns 7 और 2 12 columns यहाँ पर लगे थे तो 3 7 & 2 अब मैं इसको inspect पर लगाती हूँ तो देखो क्या होगा हमारे पास क्योंकि हमने container class का use किया हुआ है न इसको मैं container flute कर देती हूँ यह 100% विर्थ लेगा अब देखो यह 100% विर्थ ले रहा है screen की यह तो 3 columns 7 columns & 2 columns मैं changes करती हूँ देखो आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से data जा रहा है यहाँ यहाँ पर मैंने 2 कर दिया और यहाँ पर मैंने कर दिया अब इसको बढ़ा देती हूँ रुको इसको कर देते हैं 8 और यहाँ पर कर देती हूँ 2 अब देखो क्या होगा यह 8 columns ले रहा है यह image यह 2 2 ले रहे है अब यहाँ पर मैं कुछ छोड़ती हूँ हम तो अभी तक total 12 ले रहे थे इसको कुछ changes कर यहाँ पर मैं इसको भी 2 कर देती हूँ तो 6 column में अमने data रखा है तो 6 column वाले space free होना चाहिए तो देखे 6 column वाले space free है अब यहाँ पर यहाँ पर और columns को add कर सकते हैं ऐसी अगर मैं इसको बढ़ा देती हूँ इसको मैं कर देती हूँ 5 कर देती हूँ 5, 6, 7, 8, 9, 3 column का space मैं free है ना चाहिए तो यह 3 column का space यहाँ पर free है तो इस तरीके से column and row work करते हैं bootstrap में I hope कि आपको यह clear हुआ होगा अब एक चीज़ यहाँ पर हमें देखने है कि यहाँ पर हम breakpoints को भी add कर सकते हैं यह तो आपको समझ में आ गया हो किसे 2, 3 आप कुतना भी 12 तक आप इसको use कर स करते हो ठीक है और जैसे की यहाँ पर अगर आप देखो यह देखें यहाँ पर container row class पहले use कि उसमें column लगाए इसने एक column यह है एक column यह है दो columns है फिर से दूसरी row use की है और उसमें columns लगाए मैं आपको यह चीज़ करके दिखाती हूँ यह हमारे पास एक row थी ना उसमें हम columns लिए थे ठीक है अब मैं एक और row यहाँ पर लेती हूँ या फिर इसी को copy कर लेती हूँ कंट्रूल एस तो देखे क्या changes आएंगे मारे पास कुछ इस तरीके से मारे पास data में changes आया है यह कुछ गड़बड हो गई है यहां पर 4 पर देती हूँ मैंसे अब देखना यह 4 हो गया यह 4 हो गया तो हमारे पास आप दो रोज में data आया है same data क्योंकि मैंने same copy किया था तो इस तरीके से आप हमेशा जब भी columns या data तो इस teach को हमें responsive बनाना है अभी यह responsive नहीं है अगर आप इस mobile पर चलाओगे न इस website को तो कुछ इस तरीके से data आएगा यह image text के आपर चल जाएगा तो मुझे इसे responsive बनाना है तो responsive बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे हम यहां पर लगाएंगे कुछ breakpoints जैसे कि हम यह वा कुछ इस तरीके से ठीक और इसके लावा यह वाली जो image है image को थोड़ा सा column ज्यादा चाहिए उसको बढ़ा देते हैं यह ऐसा देखो क्यों हुआ यह मेरे next line में क्यों आया क्योंकि देखो यहां पर मैंने four columns दिए इसको four columns दिए इसको five columns दिए कितना हुआ 549 10 11 12 13 columns का मैंन इसलिए क्या होगा जो डेटा है फिर जो आपने यानि लास्ट वाला जो डेटा है वो next row में फिर आचाएगा automatically तो इस चीच को हमें ध्यान अखना होगा तो इसको हम अभी कर देते हैं टू कर देते हैं कंट्रूल एस कुछ इस तरीके से तो अब देखो मैं इसको चेक करती हो कि जब स्क्रीन का साइज जो है देखो यहां तक तो सही चल रहा है तिक जब स्क्रीन का साइज जो है मीडियम वली रेंज में आ जाए तो क्या हो कि यहां पर हमारे कुछ ब्रेक पॉइंट्स यूज हो जाएं तो देखिए हम क्या करेंगे यहां पर मैंने लगाया call md4 तो देखो क्या चेंज जाएंगे जैसे ही मीडियम, small and medium and extra small screen का size होगा तो क्या होगा यह full width लेलेगा यह जो हमारे पास column था और बाकी जो column से वो next row में shift हो जाएंगे और जैसे medium से उपर जाएगा यानि कि large xl and double xl तो यह screen का full viewport लेगा तो यह हमारा breakpoints का यूज हो था तो तो breakpoints बहुत important है, इसीच को अपको धियान लखना है, अगर में आणीजी कि मैं दूसरे जहाबी मैंने content लिखा है, वहां पर लगाती हूँ, LG, तो देखे क्या होगा, control एस किया मैंने, तो large, यानि कि small, medium and large तक के लिए तो ये viewport लेगा, जैसे ही ये जाएगा Excel, double Excel पर जाएगा, screen size, तो ये full worth ले लेगा second वाला column जो था हमारे पस, यानि इसमें content है, तो देखो, इसने next में आ गया, और इसने full worth ले ले लिया है, अब screen का, इस वान, ये चीज आपको धियान रखनी है, थोड़ा सा समझ के चलना है इसे, थोड़ा सा experiment करना खुद से, values को change करके, तो आपको और चीज़े समझ में आगी, इतना धियान रखो, अगर मैंने यहाँ पर LG का use किया है, तो क्या होगा, मैं यहाँ पर एक बार ज़रा फिर से breakpoints को open करती हूँ, तो जब भी आप large breakpoint का use कर रहे हो, तो क्या होगा, हमारे पास extra small, small, medium and large जो devices है, उनके लिए full viewport लिया जाता है data के थू, एंड जो extra large and extra extra large है, उनके लिए जस setting में आपने initially data रखा है, उसे setting में रहता है data, जैसे कि यहाँ पर हुआ था हमारे पास, हमने, जब LG का यहाँ पर use किया, यहाँ पर आईए देखे, तो अभी तो इन्होंने अपना-पना space लिया हुआ है, ठीक, अब किवल इस वाले column को देखना, बाकी कुछ और मत देखना, जैसे ही screen का size क्या हुआ, लार्ज वाले पर पहुचा है, लार्ज या फिर उससे छोटा medium या फिर उससे small, तो यह जो है viewport का full width ले रहा है, ठीक, आपको समझ में आया है यह चीज, ठीक, इसी तरीके से, जो हमने यहाँ पर लगाया था, इमेज के लिए लगाया था, तो medium के लिए था, तो देखो, अगर मैं इसे छोटा कर रही हूँ अभी, तो अभी medium size नहीं पहुचा है screen का, तो यह अभी अपना column ले रहा है, जैसे ही medium size पहुचेगा screen का, तो देखो, यह image अब इस viewport का full width ले रहा है, although वो center में नहीं हुआ है, क्योंकि हमें वो चीज़ें यहाँ पर mention करनी हूँगी, बट अभी देखो, यहाँ पर अभी किवल, image वाला, यानि कि यह वाला column, जिसके लिए हमने इसको mention किया था, उतना space ले रहा है यह, जैसे ही medium पहुचा है, या फिस small पहुचेगा, तो यह अब screen का full breath लेगा, that is the beauty of using breakpoints, बहुत important है, हो सकते हैं आपको confusion हो, बट इसे अच्छे से practice करना, तो आपको चीज़ें ज़्यादा clear होँगी, जैसे अगर मैं इस वाली website की बात करते हूँ, तो सोचो हमने क्या, यहाँ पर breakpoint लगाया होगा, मालो की मैंने इस वाली image के लिए यूज के लिए 5 columns, और इस के लिए भी 5 columns, तो देखो क्या हो रहा है, यह देखो, यह next line में पाज़ के, तो सोचो मैंने हाँ आपर क्या चीज़ लगाया होगी, कौन सा breakpoint मैंने हाँ आपर लगाया होगा, मुझे comment section में बताना यह, जिसका भी comment जो है correct होगा, उसको मैं pin comment बना दूनी, ठीके, that is the, you can say a reward for you, ठीके, आपको क्या बताना है, जैसे ही मैं screen size चोड़ा कर रही हूँ, तो यह content नीचे आ गया है, तो मैंने यहाँ पर columns के साथ, क्या breakpoint यूज किया होगा, वो मुझे आप बताना, क्या आप देख लो, उपर क्या values हैं मारी, जब यह breakpoint जा रहा है नीचे, आपको एक idea हो जाएगा, यह चीज आपको मुझे बतानी है, तो I hope कि आपको समझ में आ गया है, आप container हम लोग breakpoints पढ़ लिया, हमने row पढ़ लिया, columns पढ़ लिया है, and container हमने पढ़ लिया है, यह बहुत important चीज़े हमने पढ़ लिया, अब हम क्या करेंगे, यह जो website ही उसी को बनाना, फिर से start करेंगे, और फिर जितने भी components आएंगे, उनको hand to hand हम लोग समझते चलेंगे, बट उस project को start करने से पहले, मैं आप से कहूंगी, यह सब जो चीज़ें बहुत अच्छे से पढ़ लेना, मैं इसमें आपको एक चीज़ और करके लिखाती हूं, जैसे कि यहाँ पर मैं एक अभी लगा देती हूं, HR, पर चीज़एंटल लाइन लगाइए मैंने बीजस्ट, आप अपर इस वन, यह अकॉर्ट ई लोगाने था है, तो हम लोग यह करेंगे को, क्या के option है, यह तो यह वाला option है, आप इस तरीके से, तीन अकॉर्ड अपर अचाइएंगे, accordingly change कर लो आप कितना easy है कोई भी कोड निखना अपड़ा just copy paste कर दिया हमने correct तो यह चीजे अब हम लोग project में सीखेंगे so stay tuned for part 2 of this video